आयोध्या में बन रहे भगवान राम के मंदिर का उध्गाटन 22 जनवरी को पीएम नरेंदर मोधी के हाथों होना है इस सबसर पर आयोध्या में मिनी इंडिया दिखाई पड़ेगा यानि कारकरम उध्गाटन में देश में हर जाती धर्म संप्रदाइक शेत्र और वैचारिक धाराओं से जुड़े लोगों को शामिल करने की उचना है श्री राम जनभूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के सूत्रों के अनुसार वो योध्या में राम मंदिर को राष्ट की असमिता की प्रतीक की रूप में विष्गी सरवाधिक प्रसिद्धार्मी की मारतों के रूप में विक्सित करना चाहता है इसके लिए उद्घाटन के अवसर पर हर वर को शामिल कर सबको इस एतिहासिक मौके का साक्षी बनाने की तयारी है और इसके लिए उद्घाटन कारकरम में हर समाज हर वर की भागेदारी आवश्चक है यही कारण है कि उद्घाटन में समाज को प्रभावित करने वाले हर वर की प्रतनिधी की भागेदारी सुरिश्चित करने की कोशिश की जा रही है देश के सभी प्रांतों केंद शासित प्रदेशों इनमें प्रचलित विशेष स्धान्मिक संप्रदायों के लोगों को उद्घाटन कारक्रम के लिए नियोता भेजा जा रहा है विशेषकर सिख, बौध और जैन तो जैसे जो धर्म संप्रदाय सनातन हिंदु धर्म से निकले हैं उन सबको उद्घाटन कारक्रम में शामिल होने के लिए आमनपृत किया गया है इस बहाने उद्घाटन कारक्रम में देश के हर प्रांथ केंद शासित प्रदेश की भागेदारी सुनिश्चित की जाएगी आला कि आम जनता के लिए अलग लग प्रांटों के लिए अलग लग दिन निरधारित कर भीड को कम करने का प्रयास किया जाएगा राजनीती से जुड़े लोग अभी तक विपक्षी दलों के इस कारक्रम में आमंत्रित करने के असमंजस बना हुआ था लेकिन ट्रस्ट ने कॉंग्रिस की पूरवर्ध्यक सोनिया गांधी सहित कई वरिस्ट नेताओं को आमंत्रित कर इस पर स्थिती साफ कर दी है माना जा रहा है कि जल्दी विपक्ष के अन्यशीष नेताओं को भी राम मंदिर उधगाटन कारक्रम में शामिल होने का नोता भेजा जाएगा इसमें अखलेश यादव, ममताब एनरजी और नमीन पतनायक जैसे नेता शामिल है क्रिकेट, बॉलिवुड और कला साहित के प्रितनिधी भी ट्रस्ट के अनुसार इस कारक्रम में शामिल हो सकते हैं क्रिकेट की माहन हस्तियों, खेल और बॉलिवुड की नामचीन चहरों को आमनफृत किया जाएगा इन हस्तियों की ओर से आने की स्वीकृती के बाद ही इनके नाम सार्वजनिक किये जाएगे उद्घाटन कारक्रम में कलाक्षेत्र के बड़े-बड़े लोगों के साथ हिंदी, तमिल, तेलगू, उर्दू, सहिच सभी भारती भाषाओं के साहित कारों को भी राम मंदिर उद्घाटन कारक्रम में आमनफृत किया जाएगा